Dr Rashmi, आप भी कई सारे काम एक साथ करती होंगी, परिवार के साथ साथ अस्पताल भी। मुझे बताइए, एक गृहिणी के तौर पर, एक घर को चलाने वाले इकाई के तौर पर आप क्या चाहेंगी कि वित्त मंत्री ये करें जिससे मेरे काम सहूलियत वाले हों?
देखिए, अभी तक आप, चूंकि मैं एक डॉक्टर भी हूँ तो मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि अभी तक बहुत सारी चीज़ें केवल रोटी, कपड़ा और मकान तक रुक जाती थी। अब उसमें इस कोविड काल के बाद से एक स्वास्थ्य और ऐड हो गया है। तो मेरे ख्याल से हर महिला, इवन वो घरेलू महिला, गृहिणी जो शायद घर से कभी बाहर नहीं निकली हो, लेकिन वो भी स्वास्थ्य के लिए इतनी ज़्यादा जागरूक हो चुकी है कि वो चाहती है कि उनके बच्चों को और उसकी फैमिली को स्वास्थ्य सेवाएं मिलें। और जैसे हमारी बात होती है, जैसे आयुष्मान स्कीम या जिसकी स्कीम्स, इन स्कीम्स की हम बात कर रहे हैं, ये सारी स्कीम्स अभी भी लोअर क्लास, लोअर तबके के लोगों के लिए बनी है। मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास को इंक्लूड ही नहीं किया गया। मतलब मिडिल क्लास के लिए अगर हम बात करें तो मेरे ख्याल से अभी तक कोई भी ऐसी गवर्नमेंट की
सबको प्राइवेट हेल्थ
ठीक है,
हेल्थ स्कीम नहीं है।
इंश्योरेंस लेनी पड़ती है। जी।
ठीक है, आरती के पास मैं चलता हूँ। आरती, मुझे बताइए क्विकली, बिल्कुल एक,
ये अपने घर की छत पर ही फल और सब्जियाँ उगाते हैं। महीने का 40 से पचास हजार कमाते भी हैं। इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करो।
एक, एक, एक ऐसी महिला के तौर पर बताइए जिसको घर चलाना होता है, सुबह चाय बनाती है, दोपहर में खाना, <laughs> ये पुरुष भी करता है, लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूं कि क्या एक उम्मीद होती है एक आम गृहिणी की?
देखिए, एक महिला होने के नाते और एक पत्रकार जिसने पूरे देश में मैंने महिलाओं के साथ बात की इलेक्शंस के दौरान, इलेक्शन से पहले भी, तो मैं ये आपको कह सकती हूँ कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो सबसे ज़रूरी एक फैक्टर होता है घर चलाने के लिए, वो चूल्हा होता है। तो गैस सिलेंडर्स की जो स्कीम लेके आए, उज्ज्वला स्कीम जो प्राइम मिनिस्टर लेके आए, वो बहुत पॉपुलर है पूरे रूरल बेल्ट में, अर्बन बेल्ट में भी जो लोअर इनकम की जो फैमिलीज है, जो महिलाएं चलाती है, उनके लिए ऊर्जा वो बहुत नेसेसरी है। फ्री फूड जिसको मतलब राशन जो मिल रहा है, इनफैक्ट सत्रह बिलियन डॉलर का फ्री फूड प्रोग्राम गवर्नमेंट ने चलाया कोरोना के टाइम पे। ये सबसे बड़ा फ्री फूड प्रोग्राम पूरी दुनिया में रहा। तो ये एक बहुत बड़ी राहत थी महिलाओं के लिए, क्योंकि अल्टीमेटली आपकी प्लेट पे खाना, वो खाना बना हुआ, पका हुआ खाना, वो पूरी फैमिली को फीड करना वो बहुत ज़रूरी है।
लेकिन लेकिन आरती, यहाँ पर मेरा एक सवाल है, as a as a common citizen, आम आदमी के तौर पर, महिला होने के तौर पर कह लीजिए, या जैसे दीपक जी कह रहे थे हर कोई ये सब काम करता है, खाना तो टेबल पर आ रहा है लेकिन कितना महंगा पड़ रहा है। जब आप सब्जी लेने जाते हैं तो पचास रुपए किलो टमाटर मिल रहा है, कई बार अस्सी रुपए किलो प्याज पहुंच गया था। सब्जियां बहुत महंगी है, दालें बहुत महंगी है। ये जो महंगाई की मार जो आम आदमी सह रहा है, ये मैं जानना चाहती हूँ आरती, जो आपकी ग्राउंड रिपोर्टिंग आपको सजेस्ट करती है, किस तरह से इसको कॉम्बैट करेगी मोदी सरकार, किस तरह के ऐलान आज हम देख सकते हैं, क्योंकि महंगाई के मुद्दे पर ही विपक्ष भी घेरता है सरकार को।
देखिए, आपको क्रेडिट देना पड़ेगा इस गवर्नमेंट को, प्राइम मिनिस्टर मोदी की गवर्नमेंट को, कि जब सारी दुनिया कोरोना वायरस पैंडेमिक के दौरान नोट छाप रही थी, जिसको जो इन्फ्लेशनरी होता है, जिससे सारी चीज़ों की कीमतें बढ़ जाती है, उसमें उस टाइम पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, मोदी सरकार ने ये डिसाइड किया कि वो नोट नहीं छापेंगे। तो ये जो इन्फ्लेशन हम देख रहे हैं जिसमें सब चीज़ें चीज़ें महंगी हो रही है, वो ग्लोबल जो चीज़ें हुई है, दो चार चीज़ें हुई है। एक तो कोरोना वायरस पैंडमिक, दूसरी चीज़ जो यूक्रेन वॉर, जिसकी वजह से फ्यूल, जिसकी वजह से आपका गैस, आपका पेट्रोल, आपका केरोसिन सब कुछ महंगा होता जा रहा है, उसकी वजह से।
हम्म। तो आप ये कह रहे हैं कि पूरी दुनिया ही आर्थिक मंदी के दौर से जब गुजर रही है तो उसका असर भारत पे आना तो बहुत सामान्य बात है।
लेकिन
इस वक्त तस्वीरें एक बार बता दें दीपक जी जो आ रही है संसद भवन से, ज्योतिरादित्य सिंधिया पहुंच चुके हैं, गृह मंत्री अमित शाह की भी तस्वीरें आप देख रहे हैं। इस वक्त कैबिनेट की मीटिंग ये बहुत महत्वपूर्ण होता है, मंत्रिमंडल अपनी मंजूरी देता है बजट को और फिर वो बजट पेश किया जाता है।
ये फर्स्ट फ्लोर है, ये फर्स्ट फ्लोर है, ग्राउंड फ्लोर नहीं है। जो हाउसेस हैं लोकसभा राज्यसभा निचले तल पर है, ये पहले तल पर जब आते हैं तो 53 नंबर का एक कमरा है जहां पर प्रेस ब्रीफिंग होती है, मल्टीपर्पज हॉल है, बड़ा हॉल है, सब लोग आसानी से बैठ जाते हैं, इसलिए कैबिनेट की मीटिंग यहाँ पर रखी गई है। जनरली वो कैबिनेट का जो छोटा कमरा है प्रधानमंत्री के दफ्तर के बगल में, वहाँ पर होती है, लेकिन आज हम देख रहे हैं कि फिफ्टी नंबर में कैबिनेट की मीटिंग है फर्स्ट फ्लोर पर। फिलहाल एक ब्रेक के लिए रुकते हैं, लेकिन चलते चलते प्रीति आने के बाद आप भी अपना बताइएगा कि आप एक, एक घर चलाने वाली <laughs> महिला के तौर पर क्या सोचती हैं, क्या होना चाहिए बजट में खास, क्योंकि आरती ने भी गुगली डाली और डॉक्टर रश्मि ने भी गुगली डाली है, क्योंकि इन्होंने डॉक्टर की बात कर ली, इन्होंने पत्रकार की, लेकिन हमको बात करना है आम आदमी की।
बिल्कुल।
ब्रेक।
ये अपने घर की छत पर ही फल और सब्जियां उगाते हैं। महीने का 40 से पचास हजार कमाते भी हैं। इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करो।